तो दोस्तो आज का टाइटल और थम्दले के आप समझी गए होगे आज की मेरी वीडियो दोस्तो वो किस पर होने वाली है तो मैं देर ना करते हुए सीरे लिंक को यहाँ पर पेस्ट करता हूँ आपको यह लिंक चाहिए तो आप डिस्कस्पन में जाकर देख सकते हैं आपको यह लिंक वहाँ पर मिल जाएगी तो दोस्तो इस लिंक को खोल लेने के बार आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा इसमें आपकी एज आप देख सकते हैं 18-26 साल qualification आपकी आई टी आई एंजी विटी से वी सिटी पास आउट होना चाहिए लास्ट इट दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपके सामने सब कुछ डिटेल आप अच्छी तरह से देख सकते हैं तो दोस्तों इसमें apply करने के लिए आपको यहाँ पर अपनी mail id को type कर देना है तो मैं देर ना करते हूँ यहाँ पर जली से अपनी mail id को यहाँ पर type कर लेता हूँ और दोस्तो mail id पर type कर लेने के बाद submit बटन पर कर देंगे यहाँ पर click तो दोस्तो जब आप सम्मेट बटन पर क्लिक कर देंगे तो सम्मेट बटन पर क्लिक करने के बार आपके पास OTP आ जाएगी जैसे यहाँ पर मेरे पास email verification की OTP दोस्तो आ चुकी है तो यहाँ पर OTP को दोस्तो देख लेने के बाद सीरे चलते हैं वापिस अपने ब्राउजर में यहाँ पर अपनी OTP को डाल लेंगे और दोस्तो OTP डालने के आना verify पर कर देंगे क्लिक यहाँ पर दोस्तो कुछ network की problem आ रही है तो मैं इसको जब तक clear करता हूँ आप अगर मैं चैनल पर पहली बार आएं चैनल को कर देगा subscribe साथ मिन वाली का बेल आइकन भी जिससे आप मेरी वीडियो तक पाएंगे सबसे पहले तो दोस्तो इसको problem को मैं जल्दी से clear करत करता हूँ और दो टीपी डाल लेने के बाद यहाँ पर जैसे verify पर किलिक करता हूँ तो मैंने फार्म को पहले भी रखा था इसलिए मेरा पुराना डेटा यहाँ पर सो करता है तो मैं यहाँ पर अपनी profile जो मैंने picture यहाँ पर save कर रखिए मैं अपनी profile पिक को select लेता हूँ पर पिन पर किलिक करूँगा यहाँ से upload पर किलिक करेंगे और दोस्तों upload करने के बाद आप देशकते हैं कि मेरी photo upload हो चुकी है यहाँ पर मैं अपनी name, father's name, data birth, gender वो सब अच्छे से check कर लेता हूँ क्योंकि मैंने इस form को एक बार पहले भी फिल किया था यहाँ पर अपना mobile number, alternate mobile number वो भी चेक कर लेंगे उसके बाद दोस्तों आते हैं address पर तो यहाँ पर अपना address अच्छे से check कर लेजिएगा, मैं अपना address को यहाँ पर भर देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर पूरा address आपका village का नाम, post, तैसील और आपका district सारी जनकारी एक दम अच्छे से fill कर लेंगे दोस्तों अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लग दी तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजेगा, नहीं तो आप बाद में भूल जाएंगे और दोस्तों सारी जनकारी फिल कर लेने के बार मैंने present and permanent address को same रखा हुआ है, उसको मैंने fill कर दिया है, यहाँ पर आपने 10th की percentage marks और उसके बाद दोस्तों गर आपने गिरिशन किया हुआ है तो yes or no पे click कर देंगे, नहीं तो आप उसको blank छोड़ देंगे, उसके बाद दो नीचे आते हैं तो आपको भणने है, यहाँ पर ITI detail, जीये, रस्तों आपकी ITI की जो this की, मार्च सीट है, उसमें क्या नाम है वह यहाँ पर आप अच्छे से fill कर देंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आती है, आपकी trade जो आपकी trade हैं उस trade का नाम यहाँ पर भर उसके बाद दुस्तों आप देख सकते हैं कि टाइप गवर्यमेंट कॉलिज था आपका प्राइवेट कॉलिज था कॉंसिल में आपकी एंसीविटी या एसीविटी वो यहां पर भर देंगे उसके बाद दुस्तों आते हैं परसेंटेज पे तो यहां पर आप अपनी कोलम आप दिक सकते हैं आगे यहर सैटुंगाँ वह आप यहाँ पर फिल कर देगा तो मैं यहाँ पर अपनी को आप इसके बाद इसके अब नीचे आएंगे तो आप देख सकते हैं कि आपको यह जहनकारी वो कहां से मिली थी आपको ITI से मिली थी या जिस से मिली थी आप महाँ पर आप देख सकते कॉलम को भर देंगे तो दुस्तो मैंने यहाँ पर कॉलम को भर देने के बाद आप अपना आधार नंबर को यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा और दुस्तो आधा नमबर टाइप कर लेने का आप दिखते हैं मारुती सुचकी इंडिया लिम्टेड में अगर आपके पहले से काम किया है तो यस कर देंगे नहीं तो आप नो कर देंगे मैंने पहले से काम कर रखा है तो आप उसकी इस्टाप ID को भर देंगे उसके बार दोस्तो आते हैं यहाँ पर जो आप फाइल को सेलेक्ट करते हैं तो दोस्तो इस फाइल में आपकी 10th की मार्ट सीट, IT मार्ट सीट आधार काट, पैन काट जी हैं दोस्तो आपको इस सब एक ही फाइल में बना लेना है और उसको यहाँ पर अप्लोड कर देना है इस कंडिशन का आप दोस्तो दियान रखें आप अलग-अलग फाइल कर लेंगे तो आप इसमें फाइल अप्लोड नहीं कर पाएंगे आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों यहाँ पर upload करने के बाद आपको I understand पर click कर देंगे और दोस्तों यहाँ पर submit कर देंगे दोस्तों submit कर देने के बाद अपनी detail को check कर लीजेगा आपके सामने आपके इस तरह का interface आएगा जैसे आप देख सकते हैं मेरी report successfully submit हो चुकी है आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों जब यहाँ पर successfully submit हो जाने के बाद आपके पास email पर notification आजाएगा तो आप उस email को भी है मैं अभी दिखा देता हूँ कि मेरे पास किस तरह का email आया हुआ है तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आएं चैनल को सब्सक्राइब साथ मेरे वाले वाले घंटी वाले आइकन पर दोस्तों आज की वीडियो बस यहीं तक फिर से मिलेगे एक नई वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्यार लखिएगा